शत्रसगर में पिछले कई महीनों से लगातार ट्वेनों के बाद दोब लेट होने का सिलसला चलता आ रहा है यात्रियों को स्टेशन में ही चार से पाच घंटे इंतजाव करना पड़ता है इतनी गर्मी में यात्रियों के परिश्वानी जानने के लिए कॉंग्रिस के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज आज रेलवे स्टेशन पहुचे जहां उन्होंने वेल यात्रियों से मुलाकात की इस दोरान उन्होंने कहा कि जो वेल नहीं चला पाए वो देश को 10 साल तक कैसे चलाए है उसका अनुमान लगाया जा सकता है यह देख रहे हैं आप रेलवे स्टेशन के हम लोग नजदी के और रेलवे स्टेशन में है जो रेल नहीं चला पाए वो दस साल तक कैसे सरकार चलाएंगी कैसे सरकार चला यह सबसे बड़ा सवाल है